So Hello Guys, Most Welcome Back to our YouTube Channel ग्यानवित सचिन्तो दोस्तो आज के इस कम्प्लीट वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि पॉले टेक्निक के बाद बीटेक करने का सही तरीका क्या रहने वाला है यानि आपने डिपलोमा कर लिया है और आप सभी चाहते हैं कि प्रमोशन अच्छा हो इंडरस् उसका करने का जो तरीका है वो सही तरीका क्या है उसको हम बताने वाले हैं और आप पॉले टेक्निक करने के बाद ब्रांच चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं अगर कर सकते हैं तो क्या करना चाहिए और अगर नहीं करना चाहिए तो क्यों नहीं करना चाहिए ये सारी चीज़ें डिसकस करेंगे, सबी इस्टूट्स का दिमाग में रहता क्या IIT, NIT जैसे इंस्टिटूट्स में दाखिला हो पाना सम्भव है, तो कुछ ऐसी सम्पूर जानकारी आज के इस complete वीडियो के माध्यम से हम समझाने वाले हैं, तो जितने भी UP Polytechnic के स्टूट्स हैं, ब स्टूट्स के साथ करना चाहिए, आपको चाहे वो जौब कर रहा हो, चाहे वो आगे B.Tech करके नौकरी के बाद नौकरी करना चाहरा हो, लेकिन अगर अभी डिपलोमा के बाद भी नौकरी आपने अगर कर लिया है, तब भी definitely आपको B.Tech side by side करना चाहिए, और कैसे करना चाह के बाद BTEC 3 साल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है दिखिए आप अगर side by side करना चाहते हैं तब भी और आप continue regular करना चाहते हैं तब भी आपको अभी फिलाल के लिए CVT का exam देना होगा 2025 में ठीक है CVT 2025 का आप exam दोगे उसमें सिर्फ score आपको देखने को मिलेग सिर्फ उसमें score देखने को मिलेगा और उसके थुरू आप क्या करोगे AKTU की counseling में participate करोगे AKTU की counseling जो होती है वो UP Tech counseling कहा जाता है उसे UP Tech counseling में आप क्या करोगे participate करोगे यह CVT का सिर्फ score आएगा यानि number आएगा UP Tech में क्या आएगा आपकी rank देखिए इसमें क्या होता है और मतलब अपने सारे document को क्या किया UP Tech पर registered कर दिया तो जब आपका seat allotment आएगा तो जहां पर rank वाला option रहेगा तो जितने students apply कि होंगे CUT की basis पे उसके इसाब से आपकी rank कितनी है वो दिख जाएगी आप चाहें तो triple MUT में भी apply कर सकते हैं triple MUT हो गया HBTU हो गया ठीके यह द उतना ज्यादा value नहीं है अब बात करते हैं triple M, triple AM और HBTU दोनों की fees जो है 1,35,000 जार है तो हम जैसे middle class family या एक normal family वाले इसको effort नहीं कर पाते क्योंकि 1,35,000 के साथ-साथ इनकी exam fees वगरा देना और इनका registration 25 रुपय में होता है तो बहुत जादा critical हो जाता है तो UP Tech में आप जा सकते हो IT के लिए ठीक है IT के लिए आप सभी की rank जो है 12,30 rank बनने वाली है यानि लगबग 3,500 के आसपास का score होना चाहिए 3,500 से 400 के score आसपास CVT में score होना चाहिए फिर आप इसमें admission ले सकते हो आप हम बात करते हैं उनके लिए जो side by side करना चाहते है side by side करना चाहते हैं कि side by side का मतलब यह होता है कि आप कहीं से पी private VTEC कर सकते हो कहीं से भी private VTEC कर सकते हो प्राइवेट कॉलेज से ठीक है private college से डिगरी कैसी रहेगी आपकी रेगुलर डिगरी कैसी रहेगी रेगुलर में अब आपका फीस कितना वहाँ पर लगने वाला है देखिए प्रोसेश पोकषा पॉलेटेक निकालेज में फीस देते ओकुटना जितना मैं आपको वी टक करा दूँगा और आपकी उसमें इसकोवरसिप भी आएगी और वो भी 100% की scholarship आएगी कितना आएगी 100% की scholarship आएगी और scholarship कितनी आएगी पूरे 55,000 ठीक है पूरे 55,000 scholarship आने वाली है और fees कितनी करवा दूँगा मेरे पैरे साथ ही हो fees आपकी पूरी 25,000 से लेकर के 30,000 देखे branch to branch depend करता है अगर आप computer science से करना चाहते हैं तो computer science की लगवख 35 से 40,000 रुपए रहेगी ये सिर्फ CSE के लिए लेकिन आप mechanical है, electrical जैसी branch से आपने किया है और आप industry में job कर रहे और electronic से किया है और आप चाहते हूँ कि मैं side by side अपना engineering करता रहूं तो आप 25 से 30,000 रुपए में engineering करोगे और 100% scholarship कितनी आएगी 55,000 आएगी तो 30,000 में से 55,000 आपना निकाल देना 25,000 रुपए वो college को जमा कर दिया जाएगा तो ये कैसी possible हो पाएगा मेरे पहरे साथ यों ये वही मेरा अपना जो number है उसी पर आपको क्या करना होगा message करना होगा यानि अपना इस चीज को याद रखना जब भी admission कराना हो ऐसा नहीं कि आज आप message करो मेरे को ठीक है आप मेरे को message आज करो ये ज़रूरी नहीं है ठीक है अब ऐसा तो नहीं है कि कोई मैं scam वाला हूँ आपको पता ही है कि तीन साल से trusted हूँ और आप सभी के साथ continue जुड़ा हूँ कोई भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है मैं सोचता हूँ कि आपका ही भला हूँ college भी मुझे पैसा देगा ऐसी ज़रूरी वाली बात नहीं है कि college जो जहां कराऊंगा वो मुझे पैसा देगा उससे तो मुझे benefit है लेकिन आपको अगर मैं benefit दे पा रहा हूँ तो वो मेरे लिए बड़ी बात है मेरे प्यारे साथियों अभी तक UP Polytechnic के बाद डिप्लोमा के बाद जितने भी BTEC में admission कराने वाले हैं इससे budget कोई भी नहीं करा सकता 25,000 रुपे में कोई नहीं करा सकता मेरे प्यारे साथियों वो भी location कौन सा है मेरे प्यारे साथियों वो भी location लखनव है और college जो है वो आपका 2008 का बना हुआ college है तो मतलब ऐसा नहीं है बिलकुल भी कि आपको कोई दिक्कत आने वाली है दूसरी बात आपको क्या क्या करना होगा वहाँ पर देखिए आप admission करा दोगे आप अपना job continue करते रहोगे क्या करते रहोगे job continue आप सभी करते रहोगे अब उसके बाद आपका जब practical होगा practical भाई practical diploma में भी होता है benefit है आपको side by side VTEC करने का और अगर industry में आप job कर रहोगे तीन साल चार साल करोगे उसके बाद आपको VTEC की degree महसूस होगी उससे पहले मैं आप सभी को personal suggestion दे रहा हूँ कि आप सभी side by side VTEC कर लेना और अगर पढ़ करके college में पढ़ करके करना चाहते हो मेरे पढ़कर साथ यहां कहां से करना चाहिए गवर्मेंट college से कौन से college है आपका IT है ठीक है कुछ RECs है placement यहां पर ना के बराबर है इन college में ठीक है placement कैसा है ना के बराबर है अब मेरा भी आप पूछोगे कि सर आपने भी डिप्लोमा किया और आप भी बीटेक करने जा रहा हूँ डेफिनेटली क्योंकि मेरा यूटूब पे अच्छा खासा मतलब सब कुछ चल रहा है और अच्छा मुझे लगता भी है पढ़ाना लोगों को बताना भी अच्छा लगता है तो टूप पर एक्स्ट्रा टाइम देना इंकम का सोर्स जो है उस पर ज्यादा फोकॉस करना उसके बाद काउंसलिंग प्रक्रिया में द्यान देना फिर अपना सेमेस्टर देखना और आप लोगों का सेमेस्टर देखना तो इसकी वजए से और दूसरा रीजन ये था कि मुझ तीसरा है मैथ ठीक है ये है 200 नंबर का ये है आपका 200 नंबर का और ये है 200 नंबर का ये मुझे आता नहीं धंक सा ये आता था तो इसमें धंका आ गया और जीटी मुझे पढ़ना नहीं था क्यों नहीं पढ़ना था क्योंकि अभी आगे कुछ ऐसा खास है नहीं और गेट बीच देने वाला हूए याणि B.T.E.C. के बाद M.T.E.C. करने के लिए तो वहाँ पर भी पूरी इंजिनरिइरिंग की ही जरूवत है तो इसकी वजह से मेरा C.U.T. में खास लक नहीं रहा तो इसकी वजह से मेरा O.D.E.S. कोर भी बहुत कम रहा और मुझे ऐसे ही कॉलेज म बाद भी placement का कोई भी अभी यहां से 3 साल बाकी है इरादा नहीं है तो definitely अभी M-tech की तरफ जाना है वो भी IIT and IT से M-tech करने का वो भी सपना पूरा हो जाएगा और B-tech का सपना तो मालो इधर पूरा ही हो जा रहा है लेकिन आप लोगों की side by side वाला system है वो आप सभी definitely करिए तो definitely संभव नहीं है अब क्या branch change करना चाहिए आपको दिखिए अगर आप side by side job के side by side चल रहे हो आप है ना engineering में mechanical पे भी अभी interest है और mechanical में ही growth करना चाहता हूँ तो मैंने कोई ऐसा कदम नहीं उठाया है तो यह था आप सभी को बता दिया बाकी मैं गाइड भी करूंगा आने वाले टाइमों में आप सभी को इसी चैनल पर तो चैनल से जुड़े रहे है बाकी जो बच्चे side by side कराएंगे वो जरूर contact करेंगे देफिनेटली उनका कराके देऊंगा तो चलिए मिलते हैं एक नहीं फॉर मेड़ी वीडियो के शाहत तब तक के लिए बाबाए टेटा टेक केर लभी यू आल